Zero and no cost ideas सबको बहुत पसंद आते हैं कि कैसे हम बजट में अपने घर को डेकोरेट करें। तो ऐसे ही आइडियाज़ के साथ आज मैं आई हूँ जिसमें बहुत सारे DIY and home making tips आपके साथ मैं शेयर करूँगी। So let's begin with the video. Start करते हैं पहले DIY से। उसके लिए मैंने यूज़ किया है एक टिन can और इसको मैंने बहुत टाइम पहले एक प्रिंटेड पेपर से कवर कर दिया था। अब मैं करूँगी इसमें थोड़े से चेंजेस। कंडीशन इसकी आप देख ही सकते हो। साथ में लिए हैं कुछ वुडन स्टिक्स जो मेरे पास पहले से रखी हुई थी, तो इन्हें मैंने इसके साइज़ के हिसाब से कट कर लिया और अब मैं इन्हें ग्लू गन की हेल्प से इस टिन can के ऊपर स्टिक कर दूंगी। तीनों ही स्टिक को मैंने सेम डिस्टेंस पे अलग अलग जगह पर स्टिक किया है। तीनों ही वुडन लेग्स स्टिक होने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा और हमारा क्यूट सा एक प्यारा सा प्लांटर रेडी है। आप चाहें तो इसमें ओरिजिनल प्लांट भी लगा सकते हो या फिर कोई आर्टिफिशियल प्लांट लगाकर अपने घर के किसी भी कॉर्नर पे, किसी भी टेबल टॉप पर इसे डेकोरेट करिए। आइए देखते हैं हमारा दूसरा DIY। इसके लिए मैंने यहाँ पर पोस्टर फ्रेम्स को यूज़ किया है जो मेरे पास पहले से रखे हुए थे। इनके ऊपर मैंने वॉलपेपर लगा दिया और ये वॉल स्टिकर मेरे पास पहले से ही रखे हुए थे, इन्हें चिपका दूंगी, वरना लोकल मार्केट में बहुत कम प्राइजेज़ में ये स्टिकर मिल जाते हैं, तो आप वहां से इन्हें परचेज़ कर सकते हो। या फिर आप अपनी किसी भी बनारसी साड़ी के फैब्रिक को जो पुरानी हो उसे भी इनके ऊपर लगाकर अपने प्यारे से वॉल आर्ट रेडी कर सकते हो। बहुत सारे फेस्टिवल आने वाले हैं और इन आइडियाज़ को यूज़ करके हम अपने घर को एक नया लुक प्रोवाइड कर सकते हैं। आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट DIY। इसके लिए मैंने लिया है इस तरीके का एक छोटा सा डब्बा। ये पाउडर की जो डब्बे आते हैं वही है, छोटा सा क्यूट सा। इसके नेक पोर्शन को मैंने कट करके निकाल दिया और इसके ऊपर किया है थोड़ा सा क्ले वर्क।
ऐसी चीज़ें अक्सर हम फेंक देते हैं, बट अगर थोड़ा सा आइडिया लगाकर थोड़ी क्रिएटिविटी दिखाएं तो बहुत क्यूट सा DIY बन जाता है। तो मैंने क्ले से इसके ऊपर इसकी आइज़, नोज़, माउथ इस तरीके का एक फेस का स्ट्रक्चर दिया और क्यूट सा छोटा सा प्लांटर या शो पीस बन के रेडी हो गया है। आप भी इस तरीके की चीज़ें ट्राई कर सकते हैं और अपने पुरानी चीज़ों को एक नया लुक प्रोवाइड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट DIY। यहाँ पर है मेरे पास इस तरीके का ये गोल्डन कलर का एक वेस और इसे मैंने बनाया है एकदम बेस्ट प्लास्टिक के डब्बे से। प्लास्टिक का डब्बा था और शेप मुझे काफ़ी पसंद है इसकी, तो इसी वजह से मैंने इसको यूज़ किया। सबसे पहले तो मैंने इसके ऊपर जैसो अप्लाई किया, उसके बाद मैंने इसके ऊपर पिंक कलर अप्लाई किया और उसके ऊपर से गोल्डन कलर अप्लाई किया है, जिसमें एक पिंकिश सी शाइन है इस गोल्डन कलर में। और इस तरीके से मेरा एक बहुत प्यारा सा वेस रेडी है। और इस तरीके के अगर आप ब्रास के वेस ख़रीदोगे तो वो बहुत कॉस्टली आते हैं। इतने DIYs देखने के बाद अब देखते हैं कुछ ज़ीरो कॉस्ट ऑर्गेनाइज़र। तो यहाँ पर है मेरे पास ये कार्डबोर्ड का बॉक्स और इसे मैंने अपने हिसाब से कट कर लिया है जितना मुझे चाहिए और क्यूट सा एक प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र रेडी है। इसमें मैं अपने बेटी की सारी ही स्टेशनरी स्टोर कर दूँगी, तो मुझे कोई एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करना पड़ा। आप चाहो तो इस बॉक्स को किसी पेपर या कपड़े से कवर भी कर सकते हो, बट मैं इसे एज़ it is he use करूँगी। स्वीट बॉक्सेस भी हमारे घरों में अक्सर इकट्ठे हो ही जाते हैं और फेंक दिए जाते हैं, बट इस बार मैंने ट्राई किया है कि इन्हें भी मैं अपने बेटे की स्टेशनरी ऑर्गेनाइज़ करने में यूज़ करूं। तो उसके सारी ही स्केच पेन्स को मैं इस बड़े वाले बॉक्स में रख दूंगी और सारी चीज़ें विजिबल होने की वजह से उसे या किसी और को अगर जो कलर चाहिए, जो पेन चाहिए, जो स्केच चाहिए वो ईज़िली निकाल सकता है। कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं तो इन्हें भी मैं एक छोटे बॉक्स में रख दूंगी। इसी तरीके से सारी ही चीज़ें बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज़ हो जाएंगी। ऐसे छोटे छोटे से आइडिया या ट्रिक लगाकर आप बहुत सारी चीज़ों को मैनेज कर सकते हो। जो चीज़ें जल्दी मिसप्लेस हो जाती हैं इन चीज़ों में रखने से कभी भी मिसप्लेस नहीं होंगी।
मेरे पास है यहाँ पर ये प्लास्टिक का बैग जो अक्सर हमें लेगिंग्स या कोई भी कपड़े जब परचेज़ करें तो उनके साथ मिल ही जाते हैं। अच्छी क्वालिटी का है और ख़ास बात है कि इसमें एक हैंगर भी दिया हुआ है और एक बटन भी है जिससे इसे बंद कर सकते हैं। तो इन चीज़ों को भी हम एज अ ऑर्गेनाइज़र यूज़ कर सकते हैं। तो इसे भी मैं अपने बेटे की स्कूल से रिलेटेड स्टेशनरी को ही स्टोर करने के लिए यूज़ करूँगी। सारी ही चीज़ों को इसमें अच्छे से प्लेस करके बटन बंद कर दीजिए और कहीं पर भी इसे हैंग कर दीजिए, चाहे तो एज़ it is ही इसे रख दीजिए। तो है ना कितना अमेजिंग और क्यूट सा एक ऑर्गेनाइज़र। तो ऐसे ही आइडियाज़ लगाइए और अपने घर को अपने तरीके से ऑर्गेनाइज़ करिए। So friend, that is all for today's video and I hope कि सारे ही आइडियाज़ आपको पसंद आए होंगे।